C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। विज्ञान की ध्वनि पाठ्यपुस्तक, कक्षा आठ।
ऑडियो बुक विज्ञान, कक्षा आठ, अध्याय सोलह, प्रकाश, पृष्ठ एक सौ निन्यानवे से पृष्ठ दो सौ चौदह तक। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय सोलह, प्रकाश, पृष्ठ एक सौ निन्यानवे। संसार को हम मुख्य रूप से अपनी ज्ञानेंद्रियों से जानते हैं। ज्ञानेंद्रियों में से दृष्टि एक सबसे महत्वपूर्ण ज्ञानेंद्रिय है। इसकी सहायता से हम पर्वतों, नदियों, पेड़-पौधों, कुर्सियों, मनुष्यों तथा अपने चारों ओर की अन्य अनेक वस्तुओं को देखते हैं। हम आकाश में बादल, इंद्रधनुष तथा उड़ते पक्षियों को भी देखते हैं। रात्रि में हम चंद्रमा तथा तारों को देखते हैं। दृष्टि द्वारा ही आप इस पृष्ठ पर छपे शब्दों तथा वाक्यों को देख पाते हैं। क्या आप जानते हैं कि ये सब देखना कैसे संभव हो पाता है? सोलह दशमलव एक। वस्तुओं को दृश्य कौन बनाता है? क्या कभी आपने सोचा है कि हम विभिन्न वस्तुओं को कैसे देख पाते हैं? आप कह सकते हैं कि हम वस्तुओं को नेत्रों से देखते हैं, लेकिन क्या आप अंधेरे में किसी वस्तु को देख पाते हैं? इसका अर्थ है कि केवल नेत्रों द्वारा हम किसी वस्तु को नहीं देख सकते। किसी वस्तु को हम तब ही देख पाते हैं जब उस वस्तु से आने वाला प्रकाश हमारे नेत्रों में प्रवेश करे। ये प्रकाश वस्तुओं द्वारा उत्सर्जित अथवा उनसे परावर्तित हुआ हो सकता है। आपने कक्षा सात में सीखा है कि कोई पॉलिश किया हुआ या चमकदार पृष्ठ दर्पण की भांति कार्य कर सकता है। दर्पण अपने ऊपर पड़ने वाले प्रकाश की दिशा को परिवर्तित कर देता है। क्या आप बता सकते हैं कि किसी पृष्ठ पर पड़ने वाला प्रकाश किस दिशा में परावर्तित होगा? आइए ज्ञात करें। सोलह दशमलव दो। Paravartan ke Niyam. क्रियाकलाप सोलह दशमलव एक। किसी मेज या ड्राइंग बोर्ड पर सफ़ेद कागज़ की एक शीट लगाइए।
एक कंघा लीजिए और इसके बीच के एक दांते को छोड़कर सभी खुले स्थानों को बंद कर दीजिए। इस कार्य के लिए आप काले कागज़ की एक पट्टी का प्रयोग कर सकते हैं। कंघे को कागज़ की शीट के लंबवत पकड़िए। एक टॉर्च की सहायता से कंघे के खुले स्थान पर एक ओर से प्रकाश डालिए। चित्र 16.1 टॉर्च तथा कंघे के थोड़े से समायोजन के पश्चात आप कंघे के दूसरी ओर कागज़ की शीट के अनुदिश प्रकाश की एक किरण देखेंगे। कंघे तथा टॉर्च को इस स्थिति में स्थिर रखिए। प्रकाश किरण के गमन पथ के सामने समतल दर्पण की एक पट्टी रखिए। चित्र 16.1 आप क्या देखते हैं? चित्र 16.1 इस चित्र में Paravartan दर्शाने की व्यवस्था दिखाई गई है। दर्पण से टकराने के पश्चात प्रकाश किरण दूसरी दिशा में परावर्तित हो जाती है। किसी पृष्ठ पर पड़ने वाली प्रकाश किरण को Aapatit Kiran कहा जाता है। पृष्ठ से Paravartan के पश्चात वापस आने वाली प्रकाश किरण को Paravartit Kiran कहते हैं। पृष्ठ 200 प्रकाश किरण का अस्तित्व एक आदर्शीकरण है। वास्तव में हमें प्रकाश का एक संकीर्ण किरण पुंज प्राप्त होता है, जो अनेक किरणों से मिलकर बना होता है। सरलता के लिए हम प्रकाश के संकीर्ण किरण पुंज के लिए किरण शब्द का उपयोग करते हैं। अपने मित्रों की सहायता से कागज़ पर समतल दर्पण की स्थिति तथा आपतित एवं परावर्तित किरणों को दर्शाने वाली रेखाएँ खींचिए। दर्पण तथा कंघे को हटाइए। दर्पण को निरूपित करने वाली रेखा के जिस बिंदु पर Aapatit Kiran दर्पण से टकराती है, उस पर दर्पण से 90 डिग्री का कोण बनाते हुए एक रेखा खींचिए। ये रेखा परावर्तक पृष्ठ के उस बिंदु पर अभिलंब कहलाती है। चित्र 16.2 चित्र 16.2 में अभिलंब खींचना दर्शाया गया है। Aapatit Kiran तथा अभिलंब के बीच के कोण को Aaptan Kon कहते हैं। Paravartit Kiran तथा अभिलंब के बीच के कोण को Paravartan Kon कहते हैं। चित्र 16.3 Aaptan Kon तथा Paravartan Kon को मापिए। इस क्रियाकलाप को Aaptan Kon परिवर्तित करके कई बार दोहराइए।
प्रेक्षणों को सारणी 16.1 में लिखिए। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र 16.3 दर्शाया गया है। इसके माध्यम से Aaptan Kon तथा Paravartan Kon को दिखाया गया है। इस पृष्ठ पर ऊपर सारणी 16.1 दर्शाई गई है। Aaptan Kon तथा Paravartan Kon. इस सारणी के अंतर्गत तीन मुख्य शीर्षक हैं: क्रम संख्या, Aaptan Kon, Paravartan Kon. और इन तीनों शीर्षकों के नीचे क्रम संख्या के अंतर्गत एक से लेकर पाँच तक क्रम संख्याएँ लिखी गई हैं और इनके सामने के बक्से खाली हैं। क्या आप Aaptan Kon तथा Paravartan Kon के बीच कोई संबंध देखते हैं? क्या ये दोनों लगभग बराबर हैं? यदि यह क्रियाकलाप सावधानी पूर्वक किया जाए तो यह देखा जाता है कि Aaptan Kon सदैव Paravartan Kon के बराबर होता है। यह Paravartan ke Niyam में एक है। आइए Paravartan से संबंधित एक और क्रियाकलाप करें। बूझो ने पूछा, यदि मैं दर्पण पर प्रकाश अभिलंब के अनुदिश डालूं तो क्या होगा? क्रियाकलाप 16.2। क्रियाकलाप 16.1 को दोबारा कीजिए। इस बार किसी सख्त कागज की शीट अथवा चार्ट पेपर का उपयोग कीजिए। शीट मेज के किनारे से थोड़ी बाहर निकली हुई होनी चाहिए। चित्र 16.4। शीट के बाहर निकले भाग को बीच में से काटिए। Paravartit Kiran को देखिए। सुनिश्चित कीजिए कि Paravartit Kiran कागज के बाहर निकले भाग पर भी दिखाई दे। कागज के बाहर निकले उस भाग को मोड़िए जहाँ पर Paravartit Kiran दिखाई दे रही है। क्या आप अब भी Paravartit Kiran देख पाते हैं? कागज को पुनः प्रारंभिक अवस्था में लाइए। पृष्ठ 201। क्या आप फिर से Paravartit Kiran को देख पाते हैं? इससे आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं?
इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर चित्र 16.4 ए तथा बी दर्शाए गए हैं। इनके माध्यम से Aapatit Kiran, Paravartit Kiran तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब एक ही तल में होते हैं, ये दर्शाया गया है। जब मेज पर कागज़ की पूरी शीट फैलाते हैं तो ये एक तल को निरूपित करती है। Aapatit Kiran, आपतन बिंदु पर अभिलंब तथा Paravartit Kiran, ये सभी इसी तल में होते हैं। जब आप कागज़ को मोड़ देते हैं तो आप एक नया तल बना देते हैं, जो उस तल से भिन्न होता है जिसमें Aapatit Kiran तथा अभिलंब स्थित हैं। तब आप Paravartit Kiran नहीं देख पाते। ये क्या निर्देशित करता है? ये दर्शाता है कि Aapatit Kiran आपतन बिंदु पर अभिलंब तथा Paravartit Kiran ये सभी एक तल में होते हैं। ये Paravartan का एक अन्य नियम है। पहेली तथा बूझो ने उपरोक्त क्रियाकलाप टॉर्च के स्थान पर सूर्य को प्रकाश स्रोत के रूप में उपयोग करके कक्ष के बाहर किए। आप भी प्रकाश स्रोत के रूप में सूर्य का उपयोग कर सकते हैं। इन क्रियाकलापों को किरण वर्ण रेखा उपकरण का उपयोग करके भी किया जा सकता है। ये उपकरण राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद NCERT द्वारा निर्मित किट में उपलब्ध है। बूझो को याद आया कि उसने कक्षा सात में समतल दर्पण द्वारा बने किसी वस्तु के प्रतिबिंब के कुछ लक्षणों का अध्ययन किया था। पहेली ने उससे उन लक्षणों का स्मरण करने के लिए पूछा। एक, क्या प्रतिबिंब सीधा था अथवा उल्टा? दो, क्या प्रतिबिंब का साइज़ वस्तु के साइज़ के बराबर था? तीन, क्या प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर दिखाई दिया था जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने रखी थी? चार, क्या प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता था? आइए इस क्रियाकलाप से समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब बनने के बारे में कुछ और अधिक समझें। क्रियाकलाप सोलह दशमलव तीन।
समतल दर्पण PQ के सामने प्रकाश स्रोत O रखा गया है। दर्पण पर दो किरणें OA तथा OC आपतित हो रही हैं। चित्र 16.5। क्या आप परावर्तित किरणों की दिशा ज्ञात कर सकते हैं? समतल दर्पण PQ के पृष्ठ के बिंदुओं A तथा C पर अभिलंब खींचिए। फिर बिंदुओं A तथा C पर परावर्तित किरणें खींचिए। आप इन किरणों को कैसे खींचेंगे? परावर्तित किरणों को क्रमशः AB तथा CD में निरूपित कीजिए। इन्हें आगे की ओर बढ़ाइए। क्या ये मिलती हैं? अब इन्हें पीछे की ओर बढ़ाइए। क्या अब ये मिलती हैं? यदि ये मिलती हैं तो इस बिंदु पर आई अंकित कीजिए। क्या परावर्तित किरणें ई पर स्थित चित्र 16.5 पर स्थित किसी दर्शक के नेत्र को बिंदु आई से आती प्रतीत होंगी? पृष्ठ 202। क्योंकि परावर्तित किरणें वास्तव में आई पर नहीं मिलती, बल्कि मिलती हुई प्रतीत होती हैं, इसलिए हम कहते हैं कि बिंदु ओ का आभासी प्रतिबिंब आई पर बनता है। आप कक्षा सात में पढ़ चुके हैं कि इस प्रकार के प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर चित्र 16.5 दर्शाया गया है। इसके माध्यम से समतल दर्पण में प्रतिबिंब का बनना दिखाया गया है। आप स्मरण कर सकते हैं कि दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब में वस्तु का बायां भाग दाईं ओर तथा दायां भाग बाईं ओर दिखाई पड़ता है। इस परिघटना को Parshw-Parivartan कहते हैं। 16.3 नियमित तथा Visrit Paravartan, क्रियाकलाप 16.4। कल्पना कीजिए कि चित्र 16.6 में दर्शाए अनुसार किसी अनियमित पृष्ठ पर समांतर किरणें आपतित होती हैं। याद रखिए, पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर Paravartan ke Niyam मान्य हैं। विभिन्न बिंदुओं पर परावर्तित किरणों की रचना करने के लिए इन नियमों का उपयोग कीजिए। क्या ये परावर्तित किरणें एक दूसरे के समांतर हैं? आप पाएंगे कि ये किरणें भिन्न-भिन्न दिशाओं में परावर्तित होती हैं। चित्र 16.7।
इस पृष्ठ पर चित्र 16.6 दर्शाया गया है। इस चित्र के माध्यम से यह बताया गया है कि अनियमित पृष्ठ पर आपतित समांतर किरणें कैसी दिखती हैं। इस चित्र के नीचे चित्र 16.7 दिखाया गया है। इस चित्र के माध्यम से अनियमित पृष्ठ से परावर्तित किरणें दर्शाई गई हैं। जब सभी समांतर किरणें किसी खुरदुरे या अनियमित पृष्ठ से परावर्तित होने के पश्चात समांतर नहीं होती, तो ऐसे Paravartan को Visrit Paravartan कहते हैं। याद रखिए कि Visrit Paravartan में भी Paravartan के नियमों का सफलतापूर्वक पालन होता है। प्रकाश का विसरण गत्ते जैसे विषय परावर्ती पृष्ठ पर अनियमितताओं के कारण होता है। इसके विपरीत दर्पण जैसे चिकने पृष्ठ से होने वाले Paravartan को Niyamit Paravartan कहते हैं। चित्र 16.8 में Niyamit Paravartan द्वारा प्रतिबिंब बनते हुए दिखाए गए हैं। इस पृष्ठ पर चित्र 16.8 दर्शाया गया है। इसमें Niyamit Paravartan दिखाया गया है। पृष्ठ 203। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। क्या हम सभी वस्तुओं को परावर्तित प्रकाश के कारण ही देखते हैं? आपके चारों ओर की लगभग सभी वस्तुएँ आपको परावर्तित प्रकाश के कारण दिखाई देती हैं। उदाहरण के लिए चंद्रमा सूर्य से प्राप्त प्रकाश को परावर्तित करता है। इस प्रकार हम चंद्रमा को देखते हैं। जो पिंड दूसरी वस्तुओं के प्रकाश में चमकते हैं, उन्हें प्रदीप्त पिंड कहते हैं। क्या आप कुछ ऐसे अन्य पिंडों के नाम बता सकते हैं? कुछ अन्य पिंड हैं जो स्वयं का प्रकाश उत्सर्जित करते हैं, जैसे सूर्य, मोमबत्ती की ज्वाला तथा विद्युत लैंप। इनका प्रकाश हमारे नेत्रों पर पड़ता है। इस प्रकार हम इन पिंडों को देखते हैं। जो पिंड स्वयं का प्रकाश उत्सर्जित करते हैं, वे दीप्त पिंड कहलाते हैं। बूझो ने पूछा, मेरे मन में एक प्रश्न है, यदि परावर्तित किरणें किसी अन्य दर्पण पर आपतित हों तो क्या वे फिर परावर्तित हो सकती हैं? आइए ज्ञात करें। 16.4 परावर्तित प्रकाश को पुनः परावर्तित किया जा सकता है।
स्मरण कीजिए जब पिछली बार आप किसी केश प्रसाधक के यहाँ गए थे, उसने आपको एक दर्पण के सामने बैठाया था। बाल कट चुकने के पश्चात उसने आपके पीछे की ओर एक दर्पण रखा था। इस दूसरे दर्पण की सहायता से आप सामने वाले दर्पण में ये देख सकते थे कि आपके बाल कैसे कटे हैं। चित्र 16.9 इस पृष्ठ पर नीचे चित्र 16.9 दर्शाया गया है, जिसके माध्यम से केश प्रसाधक की दुकान पर दर्पण के इस्तेमाल को दिखाया गया है। क्या आप बता सकते हैं कि अपने सिर के पीछे के बालों को आप कैसे देख पाए थे? पहेली को याद आया कि कक्षा छह में विस्तारित क्रियाकलाप के रूप में उसने एक परिदर्शी बनाया था। परिदर्शी में दो समतल दर्पण उपयोग किए जाते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि दो दर्पणों से Paravartan द्वारा आप उन वस्तुओं को देखने योग्य कैसे बना पाते हैं जिन्हें आप सीधे नहीं देख पाते? परिदर्शियों का उपयोग पनडुब्बियों, टैंकों तथा बंकरों में छिपे सैनिकों द्वारा बाहर की वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है। सोलह दशमलव पाँच बहुप्रतिबिंब। आप जानते हैं कि समतल दर्पण किसी वस्तु का केवल एक ही प्रतिबिंब बनाता है। यदि दो समतल दर्पणों को संयोजन में उपयोग करें तो क्या होगा? आइए देखें। पृष्ठ 204 क्रियाकलाप 16.5 दो समतल दर्पण लीजिए। उन्हें एक दूसरे के समकोण बनाते हुए इस प्रकार रखिए कि इनके किनारे आपस में मिले रहें। चित्र 16.10 इन्हें जोड़ने के लिए आप किसी टेप का उपयोग कर सकते हैं। दर्पण के बीच एक सिक्का रखिए। आपको इस सिक्के के कितने प्रतिबिंब दिखाई देते हैं? चित्र 16.10 इस चित्र में समकोण पर रखे गए समतल दर्पणों में प्रतिबिंब को दिखाया गया है। अब टेप का उपयोग करके दर्पणों को विभिन्न कोणों जैसे 45 डिग्री, 60 डिग्री, 120 डिग्री, 180 डिग्री आदि पर जोड़िए। दर्पणों के बीच में कोई वस्तु जैसे मोमबत्ती रखिए। प्रत्येक प्रकरण में वस्तु के बनने वाले प्रतिबिंबों की संख्या नोट कीजिए। अंत में दोनों दर्पणों को एक दूसरे के समांतर खड़े कीजिए। देखिए, अब मोमबत्ती के कितने प्रतिबिंब बनते हैं। चित्र 16.11।
इस चित्र में एक दूसरे के समांतर रखे समतल दर्पणों में बने प्रतिबिंब दर्शाए गए हैं। क्या अब आप ये स्पष्ट कर सकते हैं कि केश प्रसाधक की दुकान पर आप अपने सिर के पीछे के भाग को कैसे देख पाते हैं? एक दूसरे से किसी कोण पर रखे दर्पणों द्वारा अनेक प्रतिबिंबों के बनने की धारणा का उपयोग Bahumurtidarshi कलाइडोस्कोप में भांति-भांति के आकर्षक पैटर्न बनाने के लिए किया जाता है। आप स्वयं भी एक कलाइडोस्कोप बना सकते हैं। Bahumurtidarshi क्रियाकलाप 16.6 कलाइडोस्कोप बनाने के लिए दर्पण की लगभग 15 सेंटीमीटर लंबी 4 सेंटीमीटर चौड़ी तीन आयताकार पट्टियाँ लीजिए। इन्हें चित्र 16.12 ए में दर्शाए अनुसार एक प्रिज्म की आकृति में जोड़िए। इन्हें गत्ते या मोटे चार्ट पेपर की बनी एक बेलनाकार ट्यूब में दृढ़ता से लगाइए। सुनिश्चित कीजिए कि ट्यूब दर्पण की पट्टियों से थोड़ी लंबी हो। ट्यूब के एक सिरे को गत्ते की एक ऐसी डिस्क से बंद कीजिए जिसमें भीतर का दृश्य देखने के लिए एक छिद्र बना हो। चित्र 16.12 बी। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र 16.12 दर्शाया गया है। इसके माध्यम से Bahumurtidarshi अर्थात कलाइडोस्कोप को बनाना दिखाया गया है। पृष्ठ 205। डिस्क को टिकाऊ बनाने के लिए इसके नीचे पारदर्शी प्लास्टिक की शीट चिपका दीजिए। ट्यूब के दूसरे सिरे पर समतल कांच की एक वृत्ताकार प्लेट दर्पणों को छूते हुए दृढ़तापूर्वक लगाइए। चित्र 16.12 सी। इस प्लेट पर छोटे-छोटे रंगीन कांच के कुछ टुकड़े, रंगीन चूड़ियों के टुकड़े रखिए। ट्यूब के इस सिरे को घिसे हुए कांच की प्लेट से बंद कीजिए। रंगीन टुकड़ों की हलचल के लिए पर्याप्त जगह रहने दीजिए। आपका कलाइडोस्कोप तैयार है। जब आप छिद्र से झांकते हैं तो आपको ट्यूब में भांति-भांति के पैटर्न दिखाई देते हैं। कलाइडोस्कोप की एक रोचक विशेषता यह है कि आप कभी भी एक पैटर्न दोबारा नहीं देख पाएँगे। प्रायः दीवारों वाले कागजों तथा वस्त्रों के डिजाइन बनाने वाले तथा कलाकार कलाइडोस्कोप का उपयोग नए-नए पैटर्न की कल्पना के लिए करते हैं। अपने खिलौने को आकर्षक बनाने के लिए आप इस पर रंगीन कागज चिपका सकते हैं। 16.6 सूर्य का प्रकाश श्वेत या रंगीन। कक्षा सात में आपने सीखा कि सूर्य के प्रकाश को श्वेत प्रकाश के रूप में जाना जाता है।
आपने ये भी सीखा है कि इसमें सात रंग होते हैं। ये दर्शाने के लिए कि सूर्य के प्रकाश में अनेक रंग होते हैं, एक और क्रियाकलाप 16.7 करते हैं। 16.7 हमारे नेत्रों की संरचना क्या है? हम वस्तुओं को केवल तभी देख पाते हैं जब उनसे आने वाला प्रकाश हमारे नेत्रों में प्रवेश करता है। नेत्र हमारी सबसे महत्वपूर्ण ज्ञानेंद्रियों में से एक हैं। इसीलिए इसकी संरचना तथा कार्यविधि को समझना हमारे लिए विशेष महत्व रखता है। हमारे नेत्र की आकृति लगभग गोलाकार है। नेत्र का बाहरी आवरण सफेद होता है। ये कठोर होता है ताकि ये नेत्र के आंतरिक भागों की दुर्घटनाओं से बचाव कर सके। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे क्रियाकलाप 16.7 दर्शाया गया है। उपयुक्त साइज का एक समतल दर्पण लीजिए। इसे चित्र 16.13 में दर्शाए अनुसार एक कटोरी में रखिए। कटोरी में जल भरिए। इस व्यवस्था को किसी खिड़की के पास इस प्रकार रखिए कि दर्पण पर सूर्य का प्रकाश सीधा पड़ सके। कटोरी की स्थिति को इस प्रकार समायोजित कीजिए कि दर्पण से परावर्तित होने वाला प्रकाश किसी दीवार पर पड़े। यदि दीवार सफेद न हो तो इस पर सफेद कागज की शीट चिपकाइए। परावर्तित प्रकाश में आपको अनेक रंग दिखाई देंगे। आप इसकी व्याख्या किस प्रकार करेंगे? दर्पण एवं जल संयुक्त रूप से एक प्रिज्म बनाते हैं। ये प्रकाश को इसके रंगों में विभक्त कर देता है, जैसा कि आपने कक्षा सात में अध्ययन किया है। प्रकाश के अपने रंगों में विभाजित होने को प्रकाश का विक्षेपण कहते हैं। इंद्रधनुष विक्षेपण को दर्शाने वाली एक प्राकृतिक परिघटना है। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे चित्र 16.13 दर्शाया गया है। इसके माध्यम से प्रकाश का विक्षेपण दिखाया गया है। पृष्ठ 206। इसके पारदर्शी अग्रभाग को कॉर्निया या Swachch Mandal कहते हैं। चित्र 16.14। कॉर्निया के पीछे हम एक गहरे रंग की पेशियों की संरचना पाते हैं, जिसे Paritaarika अर्थात आइरिस कहते हैं। आइरिस में एक छोटा सा द्वार होता है जिसे Putali कहते हैं।
पुतली के साइज को Paritaarika से नियंत्रित किया जाता है। Paritaarika नेत्र का वो भाग है जो इसे एक विशिष्ट रंग प्रदान करती है। जब हम कहते हैं कि किसी व्यक्ति के नेत्र हरे हैं तो वास्तव में हम Paritaarika के रंग की ही बात कर रहे होते हैं। Paritaarika नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है। आइए देखें ये कैसे होता है। चित्र 16.14 इस चित्र में मानव नेत्र दिखाया गया है। आप देख सकते हैं नेत्र के प्रमुख भाग इसमें दर्शाए गए हैं। पक्षांभ पेशी, Paritaarika, लेंस, कॉर्निया, रेटिना, प्रकाशिक तंत्रिका। चेतावनी, इस क्रियाकलाप के लिए कभी भी लेजर टॉर्च का प्रयोग न करें। क्रियाकलाप 16.8 अपने मित्र की आंख में देखिए, पुतली के साइज का अवलोकन कीजिए। एक टॉर्च से उसकी आंख पर प्रकाश डालिए। अब पुतली का अवलोकन कीजिए। टॉर्च को बंद कीजिए तथा उसकी पुतली का एक बार पुनः अवलोकन करें। क्या आप पुतली के साइज में कोई परिवर्तन देख पाते हैं? किस स्थिति में पुतली बड़ी थी? क्या आप बता सकते हैं कि ऐसा क्यों हुआ? किस स्थिति में आपको आंख में अधिक प्रकाश भेजने की आवश्यकता है? मंद प्रकाश में या तीव्र प्रकाश में? पुतली के पीछे एक लेंस है जो केंद्र पर मोटा है। किस प्रकार का लेंस केंद्र पर मोटा होता है? स्मरण करिए, कक्षा सात में लेंसों के बारे में क्या पढ़ा है। लेंस प्रकाश को आंख के पीछे एक परत पर फोकसित करता है। इस परत को रेटिना, Drishti Patal कहते हैं। चित्र 16.14 रेटिना अनेक तंत्रिका कोशिकाओं का बना होता है। तंत्रिका कोशिकाओं द्वारा अनुभव की गई संवेदनाओं को दृक तंत्रिकाओं द्वारा मस्तिष्क तक पहुंचा दिया जाता है। तंत्रिका कोशिकाएं दो प्रकार की होती हैं। एक Shanku, जो तीव्र प्रकाश के लिए सुग्राही होते हैं, तथा दो Shalakaayein, जो मंद प्रकाश के लिए सुग्राही होती हैं। इसके अतिरिक्त Shanku रंगों, वर्णों की सूचनाएं भी भेजते हैं। दृक तंत्रिकाओं तथा रेटिना की संधि पर कोई तंत्रिका कोशिका नहीं होती। इस बिंदु को Andh Bindu कहते हैं। इसके अस्तित्व को इस प्रकार प्रदर्शित किया जा सकता है। क्रियाकलाप 16.9 किसी कागज़ की शीट पर एक गोल चिन्ह तथा एक क्रॉस बनाइए। गोल चिन्ह क्रॉस के दाईं ओर होना चाहिए, चित्र 16.15। दोनों चिन्हों के बीच 6 से 8 सेंटीमीटर की दूरी होनी चाहिए। कागज़ की शीट को नेत्र से भुजा की दूरी पर पकड़े रखिए। अपने बाएँ नेत्र को बंद कीजिए। क्रॉस को कुछ देर तक लगातार देखिए। अपने नेत्र को क्रॉस पर स्थिर रखते हुए शीट को धीरे-धीरे अपनी ओर लाइए। आप क्या देखते हैं? क्या गोल चिन्ह शीट के किसी दूरी तक आने पर अदृश्य हो जाता है? अब अपना दायां नेत्र बंद कीजिए। अब गोल चिन्ह पर देखते हुए इसी क्रियाकलाप को दोहराइए। क्या इस बार क्रॉस अदृश्य हो जाता है? क्रॉस अथवा गोल चिन्ह का अदृश्य होना यह दर्शाता है कि रेटिना पर कोई ऐसा बिंदु है जो प्रकाश गिरने पर इसकी सूचना मस्तिष्क तक नहीं पहुंचाता। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे चित्र 16.15 दर्शाया गया है। इसके माध्यम से Andh Bindu को दिखाया गया है। पृष्ठ 207। रेटिना पर बने प्रतिबिंब का प्रभाव वस्तु को हटा लेने पर तुरंत ही समाप्त नहीं होता। यह लगभग एक बटा सोलह सेकंड तक बना रहता है। इसलिए यदि नेत्र पर प्रति सेकंड सोलह या इससे अधिक दर पर किसी गतिशील वस्तु के स्थिर प्रतिबिंब बने तो नेत्र को वो वस्तु चलचित्र की भांति चलती फिरती अनुभव होगी। क्रियाकलाप सोलह दशमलव एक शून्य। छह से आठ सेंटीमीटर भुजा का गत्ते का एक वर्गाकार टुकड़ा लीजिए। चित्र सोलह दशमलव एक छह में दर्शाए अनुसार इसमें दो छिद्र बनाइए। इन दोनों छिद्रों में एक धागा पिरोइए। गत्ते के एक ओर एक पिंजरा तथा दूसरी ओर एक पक्षी बनाइए। इनके चित्र चिपकाइए। मरोड़कर उसमें ऐंठन डालिए। अब धागे के दोनों सिरों को खींचिए ताकि धागे की ऐंठन खुले व गत्ता तेज़ी से घूमने लगे। गत्ते के घूमते समय क्या आपको पक्षी पिंजरे के अंदर दिखाई देता है? इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र 16.16 दर्शाया गया है। इसके माध्यम से पिंजरे में पक्षी का होना दर्शाया गया है। आप देख सकते हैं कि इसमें गत्ते की दूसरी ओर की सतह तथा गत्ते के सामने की सतह दिखाई गई है।
हम जो चलचित्र देखते हैं, वो वास्तव में कुछ कुछ भिन्न अनेक चित्रों का उपयुक्त क्रम में पर्दे पर प्रक्षेपण है। उन्हें नेत्र के सामने प्रायः 24 प्रतिबिंब प्रति सेकंड 16 प्रति सेकंड की दर से अधिक की दर से परिवर्तित होते दिखाया जाता है। इस प्रकार हम चलचित्र देख पाते हैं। नेत्रों को बाहरी वस्तुओं के प्रवेश से सुरक्षा देने के लिए प्रकृति ने पलकें प्रदान की हैं। पलकें बंद होकर अनावश्यक प्रकाश को भी नेत्रों में प्रवेश करने से रोक देती हैं। नेत्र एक ऐसा अद्भुत यंत्र है कि सामान्य नेत्र दूर स्थित वस्तुओं के साथ-साथ निकट की वस्तुओं को भी स्पष्टतया देख सकता है। वो न्यूनतम दूरी जिस पर नेत्र वस्तुओं को स्पष्टतया देख सकता है, आयु के साथ परिवर्तित होती रहती है। सामान्य नेत्र द्वारा पढ़ने के लिए सर्वाधिक सुविधाजनक दूरी लगभग 25 सेंटीमीटर होती है। कुछ मनुष्य पास रखी वस्तुओं को स्पष्ट रूप से देख सकते हैं, परंतु दूर की वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख पाते। इसके विपरीत कुछ मनुष्य निकट रखी वस्तुओं को सुस्पष्ट नहीं देख पाते, परंतु दूर की वस्तुओं को स्पष्ट देख सकते हैं। उचित संशोधक लेंसों के उपयोग द्वारा नेत्र के इन दृष्टि दोषों का संशोधन किया जा सकता है। कभी-कभी विशेष रूप से वृद्धावस्था में नेत्र दृष्टि धुंधली हो जाती है। ये नेत्र लेंस के धुंधला हो जाने के कारण होता है। ऐसा होने पर यह कहा जाता है कि नेत्र में मोतियाबिंद विकसित हो रहा है। इसके कारण दृष्टि कमजोर हो जाती है, जो कभी-कभी अत्यधिक गंभीर रूप ले लेता है। इस दोष की चिकित्सा संभव है। अपारदर्शी लेंस को हटाकर नया कृत्रिम लेंस लगा दिया जाता है। आधुनिक प्रौद्योगिकी ने इस प्रक्रिया को और सरल एवं सुरक्षित बना दिया है। सोलह दशमलव आठ नेत्रों की देखभाल। यह आवश्यक है कि आप अपने नेत्रों की उचित देखभाल करें। यदि कोई भी समस्या है तो आप किसी नेत्र विशेषज्ञ के पास जाना चाहिए। नेत्रों की नियमित जांच कराइए। यदि परामर्श दिया गया है तो उचित चश्मे का उपयोग कीजिए। नेत्रों के लिए बहुत कम या बहुत अधिक प्रकाश हानिकारक है। अपर्याप्त प्रकाश से नेत्र खिंचाव तथा सरदर्द हो सकता है। सूर्य या किसी शक्तिशाली लैंप का अत्यधिक तीव्र प्रकाश अथवा लेजर टॉर्च का प्रकाश रेटिना को क्षति पहुंचा सकता है।
पृष्ठ 208। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर जंतुओं के नेत्रों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। क्या आप जानते हैं, जंतुओं के नेत्र विभिन्न आकृतियों के होते हैं। केकड़ों के नेत्र बहुत छोटे होते हैं, परंतु इनके द्वारा केकड़ा चारों ओर देख सकता है, इसलिए यदि शत्रु पीछे से भी उसकी ओर आता है तब भी उसे पता लग जाता है। तितली के बड़े नेत्र होते हैं जो सहस्रों छोटे नेत्रों से मिलकर बने प्रतीत होते हैं। चित्र सोलह दशमलव एक सात। ये केवल सामने अथवा पार्श्व में ही नहीं बल्कि पीछे का भी देख सकती हैं। उल्लू रात में भली भांति देख सकता है, परंतु दिन में नहीं देख पाता। इसके विपरीत दिन के प्रकाश में सक्रिय पक्षी चील, गरुड़ दिन में अच्छी प्रकार देख पाते हैं, लेकिन रात में ठीक से नहीं देख पाते। उल्लू के नेत्र में बड़ा कॉर्निया तथा बड़ी पुतली होती है ताकि नेत्र में अधिक प्रकाश प्रवेश कर सके। इसी के साथ-साथ इसके रेटिना में बड़ी संख्या में Shalakaayein होती हैं तथा केवल कुछ ही Shanku होते हैं। इसके विपरीत दिन के पक्षियों के नेत्रों में Shanku अधिक तथा Shalakaayein कम होती हैं। इस पृष्ठ पर ऊपर चित्र सोलह दशमलव एक सात के माध्यम से तितली के नेत्र को दिखाया गया है। सूर्य या किसी शक्तिशाली प्रकाश स्रोत को कभी भी सीधा मत देखिए। अपने नेत्रों को कभी मत रगड़िए। यदि आपके नेत्रों में कोई धूल का कण गिर जाए तो नेत्रों को स्वच्छ जल से धोइए। यदि कोई सुधार न हो तो डॉक्टर के पास जाइए। पठन सामग्री को सदैव दृष्टि की सामान्य दूरी पर रखकर पढ़िए। अपनी पुस्तक को नेत्रों के बहुत समीप लाकर अथवा उसे नेत्रों से बहुत दूर ले जाकर मत पढ़िए। कक्षा छह में आपने संतुलित आहार के बारे में सीखा था। यदि भोजन में किसी अवयव का अभाव है तो इससे नेत्रों को भी क्षति हो सकती है। भोजन में विटामिन ए का अभाव नेत्रों के अनेक रोगों के लिए उत्तरदायी होता है। इनमें सबसे अधिक सामान्य रोग रतौंधी है। इसलिए हमें अपने आहार में विटामिन ए युक्त अवयवों को सम्मिलित करना चाहिए। कच्ची गाजर, फूल गोभी तथा हरी सब्जियाँ जैसे पालक तथा कॉड लीवर तेल में विटामिन ए की प्रचुर मात्रा पाई जाती है।
अंडे, दूध, दही, पनीर, मक्खन एवं फल जैसे आम तथा पपीता भी विटामिन ए से भरपूर होते हैं। सोलह दशमलव नौ। चाक्षुष विकृति वाले व्यक्ति पढ़ लिख सकते हैं। कुछ व्यक्ति जिनमें बच्चे भी सम्मिलित हैं, चाक्षुषी यानी दृष्टि संबंधी अक्षमता से पीड़ित होते हैं। उनकी वस्तुओं को देखने के लिए सीमित दृष्टि होती है। कुछ व्यक्ति जन्म से ही बिल्कुल नहीं देख पाते। कुछ व्यक्ति किसी बीमारी या किसी चोट के कारण अपनी दृष्टि खो देते हैं। ऐसे व्यक्ति स्पर्श द्वारा अथवा ध्वनियों को ध्यानपूर्वक सुनकर वस्तुओं को पहचानने का प्रयत्न करते हैं। वे अपनी दूसरी ज्ञानेंद्रियों को अधिक विकसित कर लेते हैं। तथापि अतिरिक्त संसाधन उन्हें अपनी क्षमताओं को और अधिक विकसित करने में सक्षम बना सकते हैं। पृष्ठ 209 इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। चाक्षुष विकृति वाले व्यक्तियों के लिए अप्रकाशिक साधन तथा प्रकाशिक साधन। अप्रकाशिक साधनों में चाक्षुष साधन, स्पर्श साधन, स्पर्श की ज्ञानेंद्रिय का उपयोग करके श्रवण साधन, श्रवण की ज्ञानेंद्रिय का उपयोग करके तथा इलेक्ट्रॉनिक साधन सम्मिलित हैं। चाक्षुष साधन शब्दों को आवर्धित कर सकते हैं, उचित तीव्रता का प्रकाश प्रदान कर सकते हैं तथा सामग्री को उचित दूरी पर जुटा सकते हैं। स्पर्श साधन जिनमें Breil लेखन पाटी तथा शलाका सम्मिलित हैं, चाक्षुष विकृति युक्त व्यक्तियों को पढ़ने तथा लिखने में सहायता करते हैं। श्रवण साधनों में कैसेट, टेप रिकॉर्डर, बोलने वाली पुस्तकें तथा ऐसे अन्य साधन सम्मिलित हैं। बोलने वाले कैलकुलेटर तथा कंप्यूटर जैसे इलेक्ट्रॉनिक साधन भी उपलब्ध हैं, जिनसे अनेक संगणना कार्य किए जा सकते हैं। बंद परिपथ टेलीविजन भी एक इलेक्ट्रॉनिक साधन है जो मुद्रित सामग्री को उचित विपर्यास यानी कॉन्ट्रास्ट तथा प्रदीप्ति के साथ आवर्धित करता है। आजकल श्रवण सीडी तथा कंप्यूटरों के साथ वाक यंत्र भी वांछित विषय को सुनने तथा लिखने में अत्यधिक सहायक हैं। प्रकाशिक साधनों में द्विफोकसी लेंस, संस्पर्श लेंस, रंजित लेंस, आवर्धक तथा दूरबीनी साधन सम्मिलित हैं। जबकि लेंसों के संयोजन चाक्षुष सीमा बंधन के संशोधन के लिए उपयोग किए जाते हैं। दूरबीन साधन चॉकबोर्ड तथा कक्षा प्रदर्शनों को देखने के लिए उपलब्ध हैं।
सोलह दशमलव एक शून्य Breil पद्धति क्या है? चाक्षुष विकृति युक्त व्यक्तियों के लिए सर्वाधिक लोकप्रिय साधन Breil कहलाता है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे लुई Breil का चित्र दिखाया गया है। लुई Breil जो स्वयं एक चक्षुष विकृति युक्त व्यक्ति थे, उन्होंने चक्षुष विकृति युक्त व्यक्तियों के लिए एक पद्धति विकसित की तथा इसे 1821 में प्रकाशित किया। वर्तमान पद्धति 1932 में अपनाई गई। सामान्य भाषाओं, गणित तथा वैज्ञानिक विचारों के लिए Breil कोड है। Breil पद्धति का उपयोग करके अनेक भारतीय भाषाओं को पढ़ा जा सकता है। इस पृष्ठ पर Breil पद्धति के प्रयोग के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। Breil पद्धति में तिरसठ बिंदुकित पैटर्न अथवा छाप हैं। प्रत्येक छाप एक अक्षर, अक्षरों के समुच्चय, सामान्य शब्द अथवा व्याकरणिक चिन्ह को प्रदर्शित करती है। बिंदुओं को ऊर्ध्वाधर पंक्तियों के दो कक्षों में व्यवस्थित किया गया है। प्रत्येक पंक्ति में तीन बिंदु हैं। अंग्रेज़ी वर्णमाला के कुछ अक्षरों तथा कुछ सामान्य शब्दों को प्रदर्शित करने के लिए बिंदुकित पैटर्न नीचे दर्शाया गया है। चित्र सोलह दशमलव एक आठ। इस चित्र के माध्यम से Breil पद्धति में प्रयोग किए जाने वाले बिंदुकित पैटर्न का उदाहरण प्रस्तुत किया गया है। इस पैटर्न को जब Breil शीट पर उभारा जाता है तो ये चाक्षुष विकृति युक्त व्यक्तियों को छूकर शब्दों को पहचानने में सहायता करता है। स्पर्श को आसान बनाने के लिए बिंदुओं को थोड़ा सा उभार दिया जाता है। पृष्ठ 210। चाक्षुष विकृति युक्त व्यक्ति Breil पद्धति को अक्षरों से सीखना प्रारंभ करते हैं। इसके पश्चात विशेष छापों एवं अक्षरों के संयोजनों को व्यक्ति पहचानता है। सीखने की विधियाँ स्पर्श से पहचान करने पर निर्भर होती हैं। प्रत्येक छाप को स्मरण करना पड़ता है। Breil पाठों को हाथ या मशीन से तैयार किया जा सकता है। आजकल टाइपराइटर जैसी युक्तियाँ तथा मुद्रण मशीनें विकसित की गई हैं। इस पृष्ठ पर नीचे हेलन ए केलर के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। कुछ चाक्षुष विकृति युक्त भारतीयों को महान उपलब्धियाँ प्राप्त करने का श्रेय है।
दिवाकर नामक एक प्रतिभा संपन्न बालक ने गायक के रूप में आश्चर्यजनक प्रदर्शन दिए हैं। जन्म से पूर्णतया चाक्षुष विकृति युक्त श्री रविंद्र जैन ने इलाहाबाद से अपनी संगीत प्रभाकर की उपाधि प्राप्त की। उन्होंने एक गीतकार, संगीतकार तथा गायक के रूप में अपनी श्रेष्ठता को दर्शाया। श्री लाल आडवाणी, जो स्वयं चाक्षुष विकृति युक्त हैं, ने भारत में विकलांगों के पुनर्वास तथा विशिष्ट शिक्षा के लिए एक संस्था की स्थापना की। इसके अतिरिक्त उन्होंने यूनेस्को में Breil समस्याओं पर भारत का प्रतिनिधित्व किया। अमेरिका की एक लेखिका एवं प्राध्यापिका हेलन ए केलर संभवतः सर्वविदित तथा प्रेरक चाक्षुष विकृति युक्त महिला हैं। अठारह महीने की आयु में उन्होंने दृष्टि खो दी थी, लेकिन उनके संकल्प तथा साहस के कारण वो एक विश्वविद्यालय में स्नातक की उपाधि ग्रहण कर सकीं। स्टोरी ऑफ my life 1903 सहित उन्होंने अनेक पुस्तकें लिखीं। पृष्ठ 211 है। प्रमुख शब्द, Aaptan Kon, Paravartan Kon, Andh Bindu, Breil, Shanku, Swachch Mandal, कॉर्निया, विसरित या Aniyamit Paravartan, Aapatit Kiran, Paritaarika, आइरिस, Bahumurtidarshi, कलाइडोस्कोप, Parshw-Parivartan, Paravartan ke Niyam, Putali, Paravartit Kiran, Paravartan, Niyamit Paravartan, Drishti Patal, रेटिना, Shalakaayein. आपने क्या सीखा है? प्रकाश सभी पृष्ठों से परावर्तित होता है। जब प्रकाश किसी चिकने, पॉलिश किए हुए तथा नियमित पृष्ठों पर आपतित होता है तो Niyamit Paravartan होता है। विसरित या अनियमित Paravartan खुरदरे पृष्ठों से होता है। Paravartan के दो नियम हैं। एक, Aaptan Kon Paravartan Kon के बराबर होता है। दो, Aapatit Kiran, Paravartit Kiran तथा परावर्तक पृष्ठ पर आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब एक ही तल में होते हैं। दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब में Parshw-Parivartan होता है। किसी कोण पर झुके दो दर्पण अनेक प्रतिबिंब बना सकते हैं। बहुलित Paravartan के कारण कलाइडोस्कोप में सुंदर पैटर्न बनते हैं। सूर्य का प्रकाश, जो श्वेत प्रकाश कहलाता है, सात रंगों से मिलकर बना है। प्रकाश के अपने घटक रंगों में विभक्त होने को विक्षेपण कहते हैं।
हमारे नेत्र के महत्वपूर्ण भाग हैं कॉर्निया, Swachch Mandal, आइरिस, Paritaarika, पुतली, लेंस, रेटिना अर्थात Drishti Patal तथा दृक् तंत्रिकाएँ। सामान्य नेत्र समीप तथा दूर की वस्तुओं को स्पष्ट देख सकते हैं। Breil पद्धति का उपयोग करके चाक्षुष विकृति युक्त व्यक्ति पढ़ तथा लिख सकते हैं। चाक्षुष विकृति युक्त व्यक्ति अपने पर्यावरण से संपर्क के लिए अपनी दूसरी ज्ञानेंद्रियों को अधिक तीक्ष्णता से विकसित कर लेते हैं। पृष्ठ 212 है। अभ्यास एक। मान लीजिए आप एक अंधेरे कमरे में हैं। क्या आप कमरे में वस्तुओं को देख सकते हैं? क्या आप कमरे के बाहर वस्तुओं को देख सकते हैं? व्याख्या कीजिए। दो, नियमित तथा विसरित Paravartan में अंतर बताइए। क्या विसरित Paravartan का अर्थ है कि Paravartan ke Niyam विफल हो गए हैं? तीन, इनमें से प्रत्येक के स्थान के सामने लिखिए। यदि प्रकाश की एक समांतर किरण पुंज इनसे टकराए तो Niyamit Paravartan होगा या Visrit Paravartan होगा? प्रत्येक स्थिति में अपने उत्तर का औचित्य बताइए। क, पॉलिश युक्त लकड़ी की मेज। ख, चौक पाउडर। ग, गत्ते का पृष्ठ। घ, संगमरमर के फर्श पर फैला जल। ड, दर्पण। च, कागज का टुकड़ा। चार, Paravartan ke Niyam बताइए। पांच, ये दर्शाने के लिए कि Aapatit Kiran, Paravartit Kiran तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब एक ही तल में होते हैं, एक क्रियाकलाप का वर्णन कीजिए। छह, इन रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ए, एक समतल दर्पण के सामने एक मीटर दूर खड़ा एक व्यक्ति अपने प्रतिबिंब से रिक्त स्थान मीटर दूर दिखाई देता है। बी, यदि किसी समतल दर्पण के सामने खड़े होकर आप अपने दाएं हाथ से अपने रिक्त स्थान कान को छुएं तो दर्पण में ऐसा लगेगा कि आपका दायां कान रिक्त स्थान हाथ से छुआ गया है। सी, जब आप मंद प्रकाश में देखते हैं तो आपकी पुतली का साइज रिक्त स्थान हो जाता है। डी, रात्रि पक्षियों के नेत्रों में शलाकाओं की संख्या की अपेक्षा Shanku ओं की संख्या रिक्त स्थान होती है।
प्रश्न सात तथा आठ में सही विकल्प छांटिए। सात, Aaptan Kon Paravartan Kon के बराबर होता है। क, सदैव, ख, कभी-कभी, ग, विशेष दशाओं में या ग, कभी नहीं। आठ, समतल दर्पण द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब होता है। क, आभासी, दर्पण के पीछे तथा आवर्धित। ख, आभासी, दर्पण के पीछे तथा बिंब के साइज़ के बराबर। ग, वास्तविक, दर्पण के पृष्ठ पर तथा आवर्धित। घ, वास्तविक, दर्पण के पीछे तथा बिंब के साइज़ के बराबर। नौ, कलाइडोस्कोप की रचना का वर्णन कीजिए। दस, मानव नेत्र का एक नामांकित रेखा चित्र बनाइए। पृष्ठ 213 है। ग्यारह है। गुरमीत लेजर टॉर्च के द्वारा क्रियाकलाप 16.8 को करना चाहता था, उसके अध्यापक ने ऐसा करने से मना किया। क्या आप अध्यापक की सलाह के आधार की व्याख्या कर सकते हैं? बारह है। वर्णन कीजिए कि आप अपने नेत्रों की देखभाल कैसे करेंगे। तेरह यदि Paravartit Kiran Aapatit Kiran से 90 डिग्री का कोण बनाए तो Aaptan Kon का मान कितना होगा? चौदह यदि दो समांतर समतल दर्पण एक दूसरे से 40 सेंटीमीटर के अंतराल पर रखे हों तो इनके बीच रखी एक मोमबत्ती के कितने प्रतिबिंब बनेंगे? पंद्रह दो दर्पण एक दूसरे के लंबवत रखे हैं। प्रकाश की एक किरण एक दर्पण पर 30 डिग्री के कोण पर आपतित होती है, जैसा कि चित्र 16.19 में दर्शाया गया है। दूसरे दर्पण से परावर्तित होने वाली Paravartit Kiran बनाइए। चित्र 16.19। सोलह चित्र 16.20 में दर्शाए अनुसार बूझो एक समतल दर्पण के ठीक सामने पार्श्व से कुछ हटकर एक किनारे ए पर खड़ा होता है। क्या वो स्वयं को दर्पण में देख सकता है? क्या वो पी, क्यू तथा आर पर स्थित वस्तुओं के प्रतिबिंब भी देख सकता है? चित्र 16.20।
ए बूझो। P Q R. सत्रह। ए। ए पर स्थित किसी वस्तु के समतल दर्पण में बनने वाले प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात कीजिए। चित्र सोलह दशमलव दो एक। बी। क्या स्थिति बी से पहेली प्रतिबिंब को देख सकती है? सी। क्या स्थिति सी से बूझो इस प्रतिबिंब को देख सकता है? डी। जब पहेली बी से सी पर चली जाती है तो ए का प्रतिबिंब किस ओर खिसक जाता है? चित्र सोलह दशमलव दो एक। ए, बी पहेली, सी बूझो। पृष्ठ 214 है। विस्तारित अधिगम, क्रियाकलाप एवं परियोजनाएँ। एक, अपना स्वयं का दर्पण बनाइए। एक कांच की पट्टी अथवा कांच की सिल्ली यानी स्लैब लीजिए। इसे साफ़ कीजिए और एक सफ़ेद कागज़ की शीट पर रखिए। कांच में अपने आप को देखिए। अब कांच की सिल्ली को एक काले कागज़ की शीट पर रखिए। फिर से कांच में देखिए। किस स्थिति में आप अपने आप को अच्छी प्रकार देख पाते हैं और क्यों? दो, कुछ चाक्षुष विकृति युक्त विद्यार्थियों से मित्रता कीजिए। उनसे पूछिए कि वे किस प्रकार पढ़ते तथा लिखते हैं। ये भी ज्ञात कीजिए कि वे वस्तुओं, बाधाओं तथा मुद्रा के विभिन्न नोटों को कैसे पहचानते हैं। तीन, किसी नेत्र विशेषज्ञ से मिलिए। अपनी दृष्टि क्षमता की जाँच कराइए तथा अपने नेत्रों की देखभाल के बारे में विचार विमर्श कीजिए। चार, अपने पास पड़ोस का सर्वेक्षण कीजिए। ज्ञात कीजिए कि बारह वर्ष से कम आयु के कितने बच्चे चश्मा लगाते हैं। उनके माता-पिता से पता लगाइए कि उनके बच्चों की दृष्टि क्षीण होने का क्या कारण है। क्या आप जानते हैं? नेत्रदान किसी भी व्यक्ति द्वारा किया जा सकता है। ये चाक्षुष विकृति युक्त कॉर्निया अंधता से पीड़ित व्यक्तियों के लिए एक बहुमूल्य भेंट है। नेत्रदान करने वाला व्यक्ति ए किसी भी लिंग का हो सकता है, स्त्री अथवा पुरुष। बी किसी भी आयु का हो सकता है। सी किसी भी सामाजिक स्तर का हो सकता है। डी चश्मा पहनने वाला हो सकता है। ई किसी भी सामान्य बीमारी से पीड़ित हो सकता है, लेकिन एड्स, हेपेटाइटिस बी या सी, जलभीति यानी रेबीज, ल्यूकीमिया, लिम्फोमा, धनुस्तंभ यानी टेटनस, हैजा, मस्तिष्क शोध, एंसेफेलाइटिस, से पीड़ित व्यक्ति नेत्रदान नहीं कर सकते। नेत्रदान मृत्यु के चार से छह घंटे के अंदर किसी स्थान, घर अथवा अस्पताल में किया जा सकता है। जो व्यक्ति नेत्रदान करना चाहता है, उसे अपने जीवन काल में ही किसी पंजीकृत नेत्र बैंक के पास प्रतिज्ञा लेकर अपने नेत्र धरोहर रखने होते हैं। अपनी इस प्रतिज्ञा के बारे में उसे अपने निकट संबंधियों को भी सूचित कर देना चाहिए, जिससे उसकी मृत्यु के पश्चात आवश्यक कार्यवाही की जा सके। आप एक Breil किट भी दान दे सकते हैं। इसी के साथ 18 अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय 16 यहाँ समाप्त हुआ। वाचक बाबला कोछड़।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग कुसुम लता, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.